सोने की ऐसी आदत थी कि उठ नहीं पाता था मैं, तो उस वजह से मेरी टेंथ भी पूरी नहीं हो पाई। पापा को गुस्सा आया और उन्होंने मुझे घर बिठा दिया कि तुम घर बैठो, तुम्हारे बस की ना है, तुमसे ना हो पाएगा। तो घर बैठने के बाद में वही फिर अपना स्कूल छोड़ने के बाद यार दोस्ती में पड़े, वहाँ से गलत गलत यार दोस्ती में तो गाइज़ आपको पता ही है बहुत सारी चीज़ें यार दोस्त अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। तो मैं थोड़े बुरे वालों में चला गया और वहाँ से मैं थोड़ी गलत चीज़ें, उल्टी सीधी चीज़ें, उल्टे सीधे शौक़ में लग गया। उस चीज़ में लगने के बाद मुझे खुद ही अपनी ज़िंदगी झंड लगने लगी और मैंने सोचा यार मैं ये कहाँ जा रहा हूँ, किस ट्रैक पे जा रहा हूँ। तो मैं घर पे गया और मैंने अपने पापा को बोला कि पापा मुझे पढ़ना है, पढ़ के और मुझे भी कुछ करना है। मैं लोगों को देखता हूँ चीज़ें खरीदता हुआ, कपड़े खरीदता हुआ, गाड़ी खरीदता हुआ, तो मेरे को बहुत ज़्यादा ना बुरा लगता है, तो मेरे को भी पढ़ना है, आप मेरी पढ़ाई पूरी कराओ और मैं भी कुछ करना चाहता हूँ। तो पापा ने आ, कहा कि चल ठीक है, पहले दसवीं कर ले। तो दसवीं मैंने दोबारा से की और गाइज ओपन से की, ओपन से, क्योंकि रेगुलर में फिर से वही होता, सोने की आधी आदत जो है वो अभी तक मेरी नहीं सही हुई है, इस वजह से मैंने ओपन से दसवीं की। दसवीं करने के बाद में पापा ने बोला बताइए अब क्या करेंगे, दसवीं तो तुम्हारी करा दी। तो मैंने कहा अभी तो एक काम, पापा जो है मुझे अपने साथ ले गए दसवीं करने के बाद में। जब उन्होंने बोला कि अब क्या करेगा, अब क्या करेगा, तो मैंने पापा से बोला कि तुम एक काम करो, मुझे अपने ही काम पे रख लो और मैं वहाँ आपके साथ काम करूँगा। तो डाई में डाइयों का काम करते थे मेरे पापा, जो बाथरूम फिटिंग्स होती हैं, टंकी वगैरह, उनकी डाई वगैरह बनाते हैं, डिज़ाइनर थे मेरे पापा। तो वो मुझे अपनी ही फैक्ट्री ले गए, उन्होंने मुझे अपने साथ कारखाने में लगा दिया, खैरात मशीन पे काम करने लगा मैं वहाँ पे उनके साथ। और वो काम गाइज़ ऐसा था कि अगर मैं उसको प्रोफेशनल करता, अगर मैं उसको आईटीआई के ज़रिए करता तो उसे सीखने में मुझे पाँच महीने लगते, लेकिन मेरे पापा ने मेरे ऊपर थोड़ा काम किया उस काम में और मैं तीन महीने में वो काम सीख गया। और मैं ऐसा काम सीखा वो कि मेरे पापा आ, वो करते थे कंपटीशन, बोलते थे लोगों से कि ए तुम अपने से अच्छे से अच्छा डाई मेकर ले आओ और एक तरफ मैं अपने लड़के को खड़ा कर रहा हूँ और देख लेते हैं कौन अच्छा काम करता है। तो मुझे वो सुन के ना बड़ा मज़ा आता था। फिर उसके बाद क्या कहते हैं, जब ये काम थोड़ा ज़्यादा हुआ, कंपटीशन होने लगा, तो पापा ने मेरा ये काम छुड़ा दिया। कहने लगे कि तू रहने दे, तू मत कर। वहाँ भी क्या कहते हैं, पापा से मैं गालियाँ खाता था। किस वजह से? सोने की वजह से, क्योंकि वो ऑफिस फैक्ट्री जाने के लिए लेट हो रहे होते थे और मैं सो रहा होता था। तो इस वजह से, कुछ इस गुस्से की वजह से, कुछ कंपटीशन की वजह से पापा ने मुझे इस काम से भी निकाल दिया और मैं फेल हो गया इस ट्रैक पे भी। उस।